Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमारा टॉपिक चल रहा था राणा सांगा, तो जिसमें आज हम खानवा के युद्ध के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि हम लोगों ने क्या पढ़ा। तो हमने राणा सांगा के बारे में पढ़ा था कि इनके पिता रायमल थे और इनका जन्म जो है वह 12 अप्रैल 1482 को हुआ था और शासन इनका 1509 से लेकर 1528 तक का है। तो ये सब कुछ हमने पढ़ लिया था। फिर हमने युद्ध के बारे में देखा था कि सबसे पहले 1517 का खातौली का युद्ध होता है इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के बीच में, जिसमें राणा सांगा विजयी रहते हैं। फिर होता है बाड़ी का युद्ध 1528 में, जिसमें भी राणा सांगा विजयी रहते हैं, इब्राहिम लोदी के साथ होता है जो। और उसके बाद पानीपत का युद्ध 21 अप्रैल 1526 को मुगल शासक बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में होता है, जिसमें बाबर विजयी हो जाता है। और बाबर जो हैं, इनको किसने बुलाया था भारत? पंजाब के जो दौलत खान लोदी थे, उन्होंने ही मुगल शासक बाबर को भारत आने का आमंत्रण दिया था कि इब्राहिम लोदी को वो हराए। खानवा का युद्ध जो है वह 17 मार्च 1527 को होता है। खानवा कहाँ है? भरतपुर में। तो यहाँ जो युद्ध है वह होता है मुगल शासक बाबर और मेवाड़ के राणा सांगा के बीच में। तो मेवाड़ के जो राणा सांगा है उनके द्वारा पाती पेरवन पद्धति यहाँ अपनाई जाती है। पाती का अर्थ क्या होता है? पत्र होता है, जिसमें जो राजपुताना में जितने भी राजा थे उनको सांगा के द्वारा जो है वो पत्र लिखा जाता है। सभी राजाओं को युद्ध के लिए आमंत्रित किया जाता है कि बाबर जो है वो आक्रमण करेगा, तो सभी राजा एक छत्र छाया होकर उसके लिए क्या करेंगे? तैयारी करेंगे। ठीक है, तो सभी को वह आमंत्रित करता है। तो सभी राजा अपनी अपनी व्यूह रचना लेकर जो है वहां पर आ जाते हैं। तो सात राजा, नौ राव, 104 सरदार जो है यहाँ पर शामिल हुए। वहीं मुगल शासक जो बाबर है उसने तुगलमा पद्धति, तोपखाना पद्धति और जिहाद का नारा, ये सभी जो है खानवा के युद्ध में प्रयोग किए थे। ठीक है, तुगलमा पद्धति का प्रयोग किया था, तोपखाना पद्धति का प्रयोग किया था। तो देखिए क्या होता है 17 मार्च को कि तोपखाना और तुगलमा पद्धति के कारण ही जो बाबर है वह इस युद्ध में विजय प्राप्त करता है। राणा सांगा जो है इस युद्ध में घायल हो जाते हैं और उन्हें घायल जब हो जाते हैं तो उन्हें युद्ध के मैदान से दूर ले जाया जाता है। तो इन्हीं के जो सामंत थे तो उन्होंने क्या किया था, जो युद्ध नहीं करना चाहते थे बाद में, तो राणा सांगा को विष दे दिया था। तो इसी वजह से इन्हीं के जो साथी थे उनके द्वारा विष दिए जाने के कारण सांगा की मृत्यु हो गई थी। और मांडलगढ़ में ही सांगा का क्या है, समाधि स्थल है।
तो राणा सांगा के द्वारा जो सेना थी, जिसमें प्रमुख सेनापति जो थे वो कौन थे? हसन खां मेवाती। तो ये मुस्लिम था हसन खां मेवाती अलवर का, ठीक है। तो कहते हैं कि जो बाबर था उसने इनको लालच भी दिया था हसन खां मेवाती को कि आप तो क्या हो, हमारी तरह ही मुस्लिम हो, तो क्या करो हमारी साइड आकर मिल जाओ। लेकिन हसन खां मेवाती जो हैं उनका क्या कहना था कि मेरे तो पिता दादा सब यहीं के हैं, राजपूताना के ही हैं, यहीं पर रहे हैं, तो मैं इनके साथ गद्दारी नहीं कर सकता। तो इन्होंने बाबर के साथ मिलने से मना कर दिया था, ठीक है। उसके बाद देखिए महमूद लोदी थे जो कि इब्राहिम लोदी का भाई था, मेदनी राय थे जिसकी सहायता की थी राणा सांगा ने चंदेरी के, मारवाड़ के गागा का पुत्र मालदेव था, बीकानेर के जैतसी का पुत्र कल्याणमल था, देवलिया के रावत बाग सिंह थे, पृथ्वीराज कछवाहा थे, सादड़ी से झाला अज्जा था, गोगुंदा से झाला सज्जा था, ठीक है। तो याद रखना है कि जब राणा सांगा घायल हो गए थे तो उन्होंने झाला अज्जा जो हैं इनको क्या किया था, राजचिन्ह सौंपा था, ठीक है, कि अब आप इसकी बागडोर संभालो, और वह वहां से चले गए थे। तो बूंदी से हाड़ा नरवद थे, बागड़ का उदय सिंह था, सिरोही का अरखेराज दूदा था, मेड़ता से वीरमदेव थे, जगनेर से अशोक परमार थे, नागौर से खानजादा सलहदी तंवर जिसने की धोखा भी दिया था, चंद्रभान था और माणिकचंद चौहान था। तो ये सभी नाम जो है वो आपको याद होने चाहिए, बार बार इनको बोलना है। हसन खां मेवाती, महमूद लोदी, मेदिनी राय, मालदेव, कल्याणमल, बाघ सिंह, पृथ्वीराज कछवाहा, झाला अज्जा, झाला सज्जा, हाड़ा नरवद, उदय सिंह, अरखेराज दूदा, वीरमदेव, अशोक परमार, खानजादा, सलहदी तंवर, चंद्रभान, माणिकचंद चौहान। तो इनको दो तीन बार बोलेंगे तो आपको ये याद हो जाएगा। तो यहाँ पर हम केवल इसी तरीके से पढ़ेंगे कि आपके वीडियो जो है इतने बड़े भी ना बने और सारी इंफॉर्मेशन जो है वो आप लोगों को मिले। तो तोपों से बाबर की सेना ने क्या किया, हाथी घोड़ों को इस युद्ध में व्याकुल कर दिया। हाथी घोड़े जो हैं वो व्याकुल हो गए तोपों से, और बाबर के पास तोप थे लेकिन यहाँ पर राणा सांगा के पास कोई तोप नहीं थे। राणा सांगा इसमें घायल हो गए थे। राणा सांगा ने राजचिन्ह झाला अज्जा को सौंपा और घायल राणा मालदेव और अरखेराज के साथ कहाँ चले गए, दौसा चले गए, बसवा चले गए, जहां पर सांगा ने अपना इलाज करवाया था। तो 80 घाव के लिए जाने जाते हैं राणा सांगा, फिर भी इन्होंने हार नहीं मानी थी। 30 जनवरी 1528 ईस्वी को कालपी मध्य प्रदेश में राणा सांगा युद्ध की जब रणनीति बना रहे थे, तभी साथी सरदारों जो सामंत थे उनके द्वारा इन्हें जहर दे दिया गया था, क्योंकि राणा सांगा क्या थे, वापस जाकर दोबारा से अपनी जो पराजय है उसका बदला लेना चाहते थे कि जिस तरीके से वह घायल होके युद्ध भूमि से बाहर आए थे, तो वापस जाना चाहते थे। लेकिन क्या था, इनके जो साथी सरदार थे वो वापस नहीं जाना चाहते थे, ना ही युद्ध करना चाहते थे। तो उन्होंने रास्ते में ही क्या किया, राणा सांगा को जहर दे दिया और उनकी मृत्यु हो गई। राणा सांगा का जो दाह संस्कार है वह मांडलगढ़ भीलवाड़ा में हुआ था, ये याद रखिएगा। आठ खंभों की छतरी इनकी बनी हुई है जो कि अशोक परमार ने बनवाई थी। युद्ध के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की और मृत शवों के सिरों की मीनार बनवाई थी। तो राजपूत जो जिन जो जिनकी मृत्यु हो गई थी युद्ध भूमि में, तो उनके जो मृत शव हैं उनके सिरों की मीनार जो बनवाई थी बाबर ने। तो यहाँ पर देखिए एक अहम क्वेश्चन है कि बाबर ने किस युद्ध में गाजी की उपाधि धारण की थी? तो बाबर ने खानवा के युद्ध में ही गाजी की उपाधि धारण की थी। राणा सांगा की छतरी कहाँ है? तो इनकी छतरी जो है वह मांडलगढ़ भीलवाड़ा में है। किसने बनवाई? अशोक परमार ने बनवाई। कितने खंभों की है? आठ खंभों की है। ठीक है। अब देखिए महाराणा सांगा की पराजय के इसमें क्या कारण रहे। तो जो इतिहासकार गौरी शंकर हीराचंद ओझा है वो क्या कहते हैं कि जो सांगा है उनकी पराजय का मुख्य कारण जो था वो बयाना जो युद्ध था उसके बाद ही था। उस युद्ध में तो सांगा जीत गए थे, लेकिन हारे हुए बाबर को क्या किया उन्होंने, छोड़ दिया, उसको आगे के युद्ध के लिए पूरा समय दिया, ध्यान नहीं दिया और लंबे समय तक जो है युद्ध को रोके रखा। तो जिस वजह से महाराणा सांगा जो है इनकी बहुत बड़ी भूल जो है यहाँ पर साबित होती है। ठीक है। और दूसरा जो खानवा का युद्ध है इसमें क्या हुआ कि जो अलग-अलग जगहों के राजा आए हुए थे और एक ही रणनीति जो है इन लोगों ने नहीं बनाई थी, सब अपनी-अपनी रणनीति के द्वारा यहाँ पर लड़ रहे थे, जबकि बाबर के तरफ से जो है वह एक ही रणनीति के द्वारा कार्य किया गया था। तो इस वजह से सांगा जो है वो हारे थे और इनकी भूल जो है वो बताई जाती है। अब देखिए राणा सांगा की कई पत्नियां थीं, जिसमें देखिए हाड़ी रानी कर्मावती जो रणथंभौर में रहती थी और धनवाई जो चित्तौड़गढ़ में रहती थी। ठीक है। और इन कर्मावती के दो बेटे थे, विक्रमादित्य और उदय सिंह। वहीं पर धनवाई के दो बेटे थे, रतन सिंह और भोजराज। तो राणा सांगा की मृत्यु के बाद अब कौन जो है गद्दी पर बैठेगा, क्योंकि यहाँ पर बड़ा बेटा है विक्रमादित्य और यहाँ पर है रतन सिंह। तो सांगा के बाद जो है रतन सिंह जो है वही बैठता है गद्दी पर। ठीक है। यहाँ पर देखिए हाड़ी रानी जो कर्मावती हैं, इनका बेटा है बड़ा बेटा विक्रमादित्य। तो ये जो विक्रमादित्य है ये एक अयोग्य शासक निकलता है, ठीक है। तो ये अयोग्य शासक था, ये इतने अच्छे तरीके से शासन जो है वह नहीं संभालता है, तो रतन सिंह जो है उसे ही गद्दी पर बिठाया जाता है। और दूसरा बेटा जो है धनबाई का वो है भोजराज। तो ये भोजराज वही है कौन? मीराबाई के पति। तो ये खानवा के युद्ध में देखिए राणा सांगा के साथ भोजराज जो है इनकी भी मृत्यु हो जाती है। तो भोजराज की मृत्यु हो जाती है और मीराबाई जो कि कृष्ण की पुजारिन थी, तो वह जीवन भर क्या करती हैं? कृष्ण की पूजा करती हैं। और यहाँ पर देखिए ये जो उदय सिंह है ये कौन है? महाराणा प्रताप के पिता हैं यह उदय सिंह। तो आगे चल के हम इनके बारे में पढ़ेंगे। 1533 में क्या होता है? गुजरात के शासक बहादुर शाह का आक्रमण होता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो विक्रमादित्य है यह अयोग्य शासक होता है। तो इस वजह से 1533 में गुजरात के शासक जो बहादुर शाह हैं उनका आक्रमण होता है। राजमाता कर्मावती क्या करती हैं? बहादुर शाह से संधि कर लेती हैं। तो 1534 में बहादुर शाह जो है वो दोबारा आक्रमण करता है रूमी खां के नेतृत्व में। तो ये नाम याद रखिएगा। राजमाता कर्मावती अब क्या करती हैं कि सहायता के लिए मुगल बादशाह हुमायूं के पास सेठ पदमचंद के हाथों राखी भेजती हैं कि वो आए और हमारी रक्षा करे, परंतु वह समय पर नहीं पहुंच पाता है। कर्मावती अपने दोनों पुत्रों को कहाँ भेज देती हैं? देवलिया भेज देती हैं। ठीक है, तो कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि कर्मावती जो है वह अपने दोनों पुत्रों, कौन? एक तो पुत्र है विक्रमादित्य और दूसरा उदय सिंह, इनको कहाँ भेज देती हैं? देवलिया भेज देती हैं। पृथ्वीराज सिसोदिया का दासी पुत्र बनवीर जो कि क्या करता है, विक्रमादित्य की हत्या कर देता है और उदय सिंह को भी मारना चाहता था। वहीं पर बहादुर शाह जो है वह हमला कर देता है। तो अब यहाँ पर तो देखिए संकट जो है वह बहुत ज्यादा खड़ा हो जाता है। एक तो बनवीर जो है वह क्या करता है कि विक्रमादित्य की हत्या कर देता है, एक बेटे की हत्या कर देता है बड़े की, और दूसरा बेटा जो है उदय सिंह उसको भी रास्ते से हटाना चाहता था और उसी समय बहादुर शाह जो है उसका भी हमला हो जाता है। तो अब क्या होगा कि कर्मावती जो है वह तो करती है जोहर और बाघ सिंह जो है वह करते हैं केसरिया। ठीक है, 8 मार्च 1535 को, और यह मेवाड़ का दूसरा साका कहलाता है।
और चित्तौड़ पर क्या होता है? बनवीर का अधिकार हो जाता है। उदय सिंह के लिए पन्ना धाय जो है वह अपने पुत्र चंदन का बलिदान कर देती है और उदय सिंह को कुंभलगढ़ भेज दिया जाता है आशा देवपुरा के पास में। तो विक्रमादित्य की हत्या तो कर देता है बनवीर और जो दूसरा बेटा होता है उदय सिंह, इसको बचा के पन्ना धाय जो है वह कहाँ भेज देती है? कुंभलगढ़ भेज देती है और इसी बीच में वह अपने पुत्र चंदन का बलिदान कर देती है। तो पन्ना धाय जो है उनका भी त्याग जो है वो बहुत बड़ा माना जाता है। मालदेव के सहयोग से पंद्रह में कुंभलगढ़ में उदय सिंह का क्या होता है? राज्य अभिषेक किया जाता है और उदय सिंह द्वारा ही उदयपुर शहर बसाया जाता है, उदय सागर झील का निर्माण करवाया जाता है, मोती मगरी के सुंदर महलों का निर्माण करवाया जाता है। उदय सिंह के दो सेनापति थे, जयमल और फत्ता। अब देखिए, अक्टूबर पंद्रह को क्या होता है? अकबर का चित्तौड़ आक्रमण होता है। अपने सरदारों की सलाह पर किले की रक्षा का भार जो है, जो सेनापति जयमल और फत्ता थे उदय सिंह के, इन पर सौंप दिया जाता है और वह वहाँ से गोगुंदा चले जाते हैं। तो यहाँ से भी देखिए उदय सिंह जो है चले जाते हैं और जयमल फत्ता के ऊपर पूरा जो भार आ जाता है, तो यहाँ पर भी जयमल और फत्ता जो हैं वो क्या करते हैं? केसरिया करते हैं। फत्ता की पत्नी जो फूल कंवर है वह जौहर करती हैं। और ये होता है मेवाड़ का तीसरा शाका 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी को, और ये मेवाड़ का अंतिम शाका कहा जाता है। तो तीनों ही मेवाड़ की शाखा जो है वो आप लोग याद रखिएगा कि पहला शाखा जो है वो कब होता है? रावल रतन सिंह के समय होता है 1303 ईस्वी में, ठीक है। और वहीं पर अभी हमने देखा था दूसरा शाखा जो है वह कब होता है? 8 मार्च 1535 को मेवाड़ का दूसरा शाखा होता है। और तीसरा शाखा वही होता है जो कि अंतिम शाखा है 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ को। इसमें जयमल फत्ता वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। अकबर जयमल और फत्ता की वीरता से मुग्ध होकर आगरा के किले के बाहर ही उनकी हाथी सवार पत्थर की मूर्ति लगवा देता है। 28 फरवरी 1572 को गोगुंदा में उदय सिंह की मृत्यु हो जाती है और उस दिन होली का दिन था। इनकी छतरी जो है वह गोगुंदा में बनी हुई है और इसी दिन महाराणा प्रताप जो हैं उनका राज्य अभिषेक किया जाता है। उदय सिंह ने अपना उत्तराधिकारी जो है रानी धीरबाई के प्रभाव में आकर जगमाल को बनाया था, लेकिन बड़ा बेटा कौन था यहाँ? प्रताप था, जो कि जयवंताबाई का बेटा था। बाद में अरखे राज की मदद से जगमाल को गोगुंदा से निष्कासित करवा दिया जाता है और जगमाल मुगलों की शरण में चला जाता है। अकबर जहाजपुर जो कि भीलवाड़ा में इसकी जागीर जो है जगमाल को दे देता है।
और फिर यहाँ महाराणा प्रताप का राज्य तिलक जो है वह 28 फरवरी 1572 को ही, उसी दिन, होली के दिन ही प्रजा के द्वारा कर दिया जाता है। ठीक है, पंद्रह में दत्ताड़ी के युद्ध में सिरोही के शासक राव सुरतार के विरुद्ध लड़ते हुए जगमाल मारा जाता है। तो राणा प्रताप के बारे में हम आगे के टॉपिक में पढ़ेंगे। तो आज हमने राणा सांगा के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ लिया है। हर पॉइंट को आपको ध्यान रखना है, पता नहीं कौन सा पॉइंट जो है वो आपके एग्जाम में आ जाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम महाराणा प्रताप के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.